साल 2014 में जब हम एकनाथ जी के जन्म शताब्दी मना रहे थे, तब मैंने कहा था कि ये अवसर युवाओं के मन को जगाने का है। हमारा भारत युवा है, वो दिव्य भी बने और भव्य भी बने। आज दुनिया भारत से दिव्यता की अनुभूति की अपेक्षा कर रही है और भारत का हर गरीब, दलित, पीड़ित, शोषित, वंचित, ये भारत की भव्यता की अपेक्षा करता है। और विश्व के लिए दिव्यता तो देश के अंदर के लिए भव्यता, और इन दोनों का मेल करके ही राष्ट्र निर्माण की दिशा में हमें आगे बढ़ना है। भाइयों बहनों, आज भारत दुनिया का सबसे यंग कंट्री है, युवा देश है। 80 करोड़ से ज्यादा जनसंख्या 35 वर्ष से कम एज की है। Swami Vivekananda अगर आज हमारे बीच नहीं है, साक्षात रूप में नहीं है, लेकिन उनके विचारों में इतनी पावर है, इतनी ताकत है, इतनी प्रेरणा है कि देश के यूथ को संगठित करके nation building का रास्ता दिखा रही है। एकनाथ जी ने युवाओं की इस शक्ति को एकजुट करने के लिए विवेकानंद केंद्र और Swami Vivekananda रॉक मेमोरियल की स्थापना की थी। एकनाथ जी कहते थे कि हमें Swami Vivekananda अच्छे लगते हैं, सिर्फ इतने भर से कुछ नहीं होगा। देश के लिए Swami Vivekananda जी ने जो कल्पना की है, उसे साकार करने के लिए वो सतत योगदान को भी इंपॉर्टेंट मानते थे, महत्वपूर्ण मानते थे। एकता जी ने जिस एक लक्ष्य के लिए पूरा जीवन लगा दिया था, वो था Swami Vivekananda जी के जैसे युवकों का निर्माण। उन्होंने युवाओं में राष्ट्र निर्माण के वही आदर्श स्थापित करने का हमेशा प्रयास किया, जो एथिक्स, जो वैल्यूज Swami Vivekananda जी के थे।
मेरा ये बहुत बड़ा सौभाग्य रहा कि जीवन के अनेक वर्षों तक मुझे एकनाथ जी के एक निकट साथी के रूप में काम करने का अवसर मिला। इसी धरती पर कई बार आकर के उनके सानिध्य में जीवन को निखारने का मुझे अवसर मिलता था।